पुक्रिश हाउस के रिडार पर कौन कौन से स्टॉक्स हैं एक बार ये भी देख लेते हैं उसके बाद हम आपको commodity market में भी क्या action होना चाहिए ये भी बताएंगे सबसे पहले बात करते हैं महिंद्रा है महिंद्रा की कल इस स्टॉक में हमने देखा था कि करीब 2% की तेजी भ रही है Bank of America Securities की तरफ से यह जो EV launch हुआ है M&M की तरफ से वो काफी positive था और जो लक्ष देख रहे हैं वो 1450 प्रती शेयर का देख रहे हैं और EPS में भी यहाँ पर revision देखने को मिला है तो एक positive report आई है M&M पर targets भी 1450 का देख रहे हैं इसके अलावा excess bank पर Goldman Sachs की report आई है यह पर खरदारी की रहा है बरकरा रखे हुए हैं लक्ष देख रहे हैं 916 रुपए प्रती शेयर का और इंका कहना है कि आने वाले समय में near to medium term में excess काफी well positioned नजर आ रही है और इंके margins में भी काफी एक मजबूर प्रदर्शन देखने को मिल सकता है और loan deposit growth भी काफी बहतर रहन का अनुमानिया पर बताया जा रहा है ROE की फ्रेंट पर प्रदर्शन काफी अच्छा रह सकता है यह एक रिपोर्ट आई है excess bank पर campus के जो नतीजे आये थे उस पर CLSA ने अपनी रिपोर्ट जारी की है target बढ़ा दिया है 440 रुपर प्रती शेयर के target से देख रहे हैं आप और volume growth में के front पर भी देखेंगे तो काफी मजबूर प्रदर्शन campus footwear के नतीजों के देखने को मिला है तो यहाँ पर target भी company के लिए बढ़ा दिया गया है आखर में बात करते हैं steel sector की यहाँ पर CLSA ने अपनी रिपोर्ट जारी की है और इस पर Tata Steel पर underperform की राये देख रहे हैं महीनों में steel के शेरों में करी 16-25% की बड़त भी देखने को मिली है overall index में outperform किया है लेकिन इस बीच जो इनको शेर पसंद आ रहे हैं वो है JSPR इस पर outperform के रहा है और Tata Steel और JSW Steel पर यह underperform और बिक वाली की राये दे रहे हैं यह एक report आई है steel sector पर तो इस पर आप नज़र र तवाम खबर ब्रूक रिपोर्ट्स जो हमने आपके साथ में रखी लेकिन चलिए आगे आते हैं और